Hello Friends, Welcome to Do Practice, कैसे हैं आप सब? आज हम Economics में करेंगे Types of Oligopoly Market Oligopoly Market कितनी Types की होती है? Types of Oligopoly Market से हमें पहले पता होना चाहिए कि Oligopoly Form, Oligopoly Market क्या होती है? Meaning of Oligopoly Market and Features of Oligopoly Market हम कवर कर चुके हैं लास्ट वीडियो में आप वो वीडियो चेक आउट कीजिए ताकि आपको Types of Oligopoly Concept दियर हो First one is Perfect Oligopoly Perfect Oligopoly और Pure Oligopoly Perfect Oligopoly when firms are producing homogeneous product Means कि Oligopoly Market to exist है ही कि Few Sellers है और Buyer है और Sellers बहुत कम है Perfect Competition की तरह भी नहीं है कि Large Number of Sellers and Large Number of Buyers Monopoly की तरह भी नहीं है कि Only One Sellers and Large Number of Buyers And Monopoly की तरह भी नहीं है Oligopoly means कि Buyers Large Number में है और Sellers क्या है और Sellers क्या है Few है बट Sellers Few है बट वह Big है Means Sellers Sell करने वाले उस Commodity को कम है बट वह फर्म इतनी बड़ी है इतना ज्यादा Production करती है कि वह तीन से चार फर्म और सेवन तो एट फर्म भी पूरी मार्केट को कवर कर देती है जैसे Perfect Competition में क्या है कि बहुत सारे Sellers है और बहुत सारे Large Number of Sellers And Large Number of Buyers But Oligopoly में क्या है कि आपके जो Sellers है वह Very Few है कि और वह Few Sellers है वही पूरी मार्केट में करते हैं वही पूरी मार्केट को Cover करते हैं तो Perfect Oligopoly में कि वह फर्म आप प्रडूजिंग होमोजीनियस प्रडुक्ट कि वह फर्म जो होमोजीनियस प्रडुक्ट प्रडूज कर रही है Like Cement Cement यह जो फर्म है वह Cement प्रडूज कर रही है या Steel तो यह फर्म वह प्रडूजिंग होमोजीनियस में जो Same Time of Commodity Same Type of Product जो प्रडूज कर रही है उसको हम कहेंगे Perfect Oligopoly for example Cement और स्टील Second One Is Imperfect Oligopoly Perfect means कि फर्म जो है Same Product और Homogeneous Product प्रडूज कर रही है जो प्रडूज कर रही है वह Closed Substitute है जैसे अब दो फर्म है एक A फर्म भी स्टील प्रडूज कर रही है और B फर्म भी स्टील प्रडूज कर रही है तो दोनों के स्टील प्रडूज कर रही है तो यहां पर कंज्यूमर के पास Option है कि वह A फर्म से भी स्टील परचेस कर सकता है और B फर्म से भी स्टील परचेस कर सकता है वह जो दोनों फर्म है वह और दोनों ही जो प्रडूक्ट है वह क्लोज सब्सीचूट है कि ऐसे कोई बाउंडेशन नहीं है कि कंज्यूमर A फर्म का ही स्टील परचेस करेगा यह B का नहीं करेगा कंज्यूमर के पास दोनों ही Option है और दोनों ही प्रडूक्ट क्या है सब्सदर Works तो प्रडूक्श दोनों ही प्रडूक्शन, क्लोज्ट इस सब्सक्राइब oligopoly means कि जहां पर फर्म है वो differentiated means different product produce करती है when firms produce different production or product for example A firm है वो secret produce कर रही है और जो B firm है वो soft drink produce कर रही है तो both are different जो forms है वो दोनों अलग-अलग production कर रही है दोनों अलग-अलग product produce कर रही है तो that is known as imperfect oligopoly that mean ki firms are few but they cover whole market or producing differentiated product third one is biopoly biopoly when there are only two giant firm giant that mean buddy firm large firm in any industry यह जब पूरी industry में क्या हो सिरफ दो फर्म ही है यह दो बड़ी फर्म है जो whole market को पूरी market को cover करती है for example in soft drink के अगर हम बात करें तो coca-cola and pepsi यह दो फर्म ऐसी है और बड़ी फर्म है लार्ज फर्म है इंडस्ट्री के अंदर जो पूरी market को कवर करती है तो दियो पूली simple सा example दियो पूली डियो मींस क्या होता है दो और पूली मींस दो और की जहां पर दो ही फर्म है market में यह इंडस्ट्री में उस इंडस्ट्री में दो ही फर्म है जो whole market कवर कर रही है जैसे इस नोन अस दियो पूली नेक्स वन इस बाइलेटरल मॉन पूली बाइलेटरल मॉन पूली बाइलेटरल मॉन पूली अध मिन हमने मॉन पूली पढ़ा है ओल्योपवली पढ़ लिया वट इस ओलिगोपवली अध मॉन पूली हमने क्या पढ़ा था कि वन सैलर एंड लार्यज नमबर ऑफ buyers that is monopoly कि एक ही seller है और buyers बहुत ज्यादा है and what is violated monopoly that mean कि where a single seller faces a single buyer means कि जहां पर single seller है वो single buyer को face कर रहा है जहां पर आपका seller भी एक ही है और buyer भी एक ही है monopoly भी कहा था कि seller single है but buyers बहुत सारे है बहुत ज्यादा buyers है but bilateral monopoly और monopoly में difference यही है कि bilateral में एक seller and a buyer और monopoly में one seller and large number of buyers bilateral monopoly like Wikipedia की sale करने वाला भी उसको Wikipedia ही है और वो हर buyer को face करता है means हर consumer को जो भी उस पर सर्च किया जाता है वो उनको result प्रवाइड करता है तो वहां पर हर seller हर सिंगल बायर को face कर रहा है उनकी नीड के according उनको data प्रवाइड कर रहा है that is bilateral monopoly where a single seller faces a single buyer no other seller and no other buyer next is collusive and cooperative oligopoly हमने starting में जब oligopoly का meaning किया था तो हमने एक term पढ़ी थी कि जो firms है वो क्या करती है आपस में competition करती है competition in kind of कि जो firm है for example car produce करने वाली दो firm है एक Ford firm थी एक Ford company है और एक Toyota company है ठीक है तो जो अगर Toyota company अपनी firm अपनी कार के जो prices है उनको कम करती है means Toyota company अगर अपनी कार के prices को कम करेगी तो Ford company भी अपनी कार के prices को कम कर देगी means both are in competition कि अगर Toyota वाले अपनी कार के prices को कम करेंगे तो Ford वाले भी अपनी कार के prices को कम कर देंगे क्यों क्योंकि अगर Ford वाले ने अपने कार के prices को कम को नहीं किया तो किसकी सब्सक्राइब को ये कोई करीक में उसके में हैं प्रेमाइब और नक्रिछ कर देक हैं तो नहीं है तो ये स्पोर्ड वाले को प्राइस को कदे में करेंगे तो टोईटा वाले अपने कार के प्राइस को कम करते हैं तो डेफिनेटली फोड वाले के अपने कार के प्राइस को कम करेंगे बट अगर टोईटा वाले अपने कार के प्राइस को इंक्रीज करते हैं तो कुछ नहीं है कि फोड कंपनी भी अपने कार के प्राइस को इंक्रीज करे की तो that means they are in competition तो हमारा जो fifth type है oligopoly का that is related about competition collusive and cooperative oligopoly नाम से clear है cooperative that means जो cooperation करेंगे जो cooperate करेंगे तो इसमें collusive and cooperative oligopoly को अगर हम one word में define करें तो that is brotherhood means भाइचारा कि जितनी भी firms market में हैं वो क्या करेंगी आपस में भाइचारा बना लेंगी एक agreement कर लेंगी कि हम उसी price पर उसी इतना ही output करेंगे same price पर sale करेंगे वो क्या करते हैं collusive and cooperative oligopoly में एक agreement बना लेते हैं और कि जितनी भी firms हैं वो उसी agreement के तुरू अपना sale करेंगी agreement में क्या mention होगा कि एक particular form को इतना production करना है और इतने price पर sale करना है that means all form decided to avoid competition through a formal agreement जितने भी firms market में होती हैं वो सभी avoid करते हैं competition को कि means जितनी भी forms हैं वो competition नहीं करना चाहती है वो सभी भाइचारा बना के agreement करेंगी और उस agreement में किस price पर हमें car sale करनी है पर example किस price पर हमें car sale करनी है कितना car का output रखना है कितना हमें car का production करना है वो सब कुछ क्या करेंगे वो पहले से decide कर लेंगे ताकि अगर ford ford company five lakh rupees में अपनी car sale कर रही है तो Toyota वाले भी अपनी car को five lakh rupees में ही sale करेगी उनके बीच में कोई competition नहीं होगा एक agreement बन चुका है कि हम इसे price करेंगे that is market price तो फॉर्म सब्सक्राइब and fix for themself output and for output quota or market price वह काटल कर लेते हैं agreement बना लेते हैं और उस agreement में fix कर लेते हैं कि में कितना output और market price कर लेते हैं और उसी price पे उसी output quota के अंदर वो अपना जो है business continue करते हैं अपनी company continue करते हैं ना वो ज्यादा output रखते हैं और ना ही उस price से ज्यादा वो sale करते हैं क्योंकि agreement उनके बीच में हो चुका है वो सभी form cooperative है corporate कर रही है उसी agreement के through वो sale करेंगी उसी agreement के through output करेंगी ताकि उनके बीच में competition ना हो क्योंकि अगर एक price fix है कि आपको 500 रुपीज में sale करना है तो second firm ना तो अपना price कम करेंगी और प्राइस कम करेंगी तो कोई competition बिन दोनों के बीच में नहीं होगा output के regarding और प्राइस के regarding competition होता है उनको लेकि कोई competition नहीं होगा तो कोल्यूजिव और कोप्रेटिव और पॉली को पॉली सिंपल सी टर्म है कोप्रेटिव डाट मीन कि सभी फर्म competition से बचना चाहती है और सभी फर्म competition को वोईड करती है कि अग्रिमेंट बना लेती है और उस अग्रिमेंट पर लेकितना आउटपूट रहेगा सब कुछ वो डिसाइड करते हैं कि अनोन और नोन कोप्रेटिव प्रुक्रीटिव और फोड्रिव और नाम से क्लीर नोन कोप्रेटिव दैट मिन कोप्रेटिव नहीं करेंगे अगर कोल्यूजिव परपेशा करते ही कि उसका पौ बैहने हैं बट नोप नौर कपीटिशन करेंगे हैपना प्रदक्शन करेंगे competition के थू ही हम अपने product को sale करेंगे यहां पर competition क्यों करती है forms क्यों to increase market share क्योंकि उनको market share increase करना होता है same like that first example कि अगर Toyota वाले अपने car के production को ज्यादा करते हैं या price को कम करते हैं if Toyota price decreases Ford also price decreases because अगर Toyota Ford company वाले अपने car के price को decrease नहीं करेंगे तो उनका market share क्या हो जाएगा क्योंकि फिर Toyota वाले का market share increase हो जाएगा consumers ज्यादा कहां जाएंगे Toyota company की तरफ क्योंकि उनके prices क्या है कम तो इसी वज़े से नौन कॉलिजीव में competition प्रैफर करते हैं ताकि उनका market share अपना increase कर सके वह नौन कॉलिजीव में कट फ्रोट competition रहता है कि वह competition करते हैं competition ही प्रैफर करते हैं एंड इंडिपेंडेंट प्राइस एंड आउटपुट पोलिसी आपर क्या रहता है कि जो प्राइस है वो टोबट में कुलिजीव में किसी अरी वह को सवह नहीं इंडिपेंडेंट नहीं रिगारडिगरिंग आउटपुट पोलिसी में क्या यहां पर इंडिपेंडेंडेंडेंट हैं में인이 व अपर करेंगी वा उरकूट्ब करें और में भी जादा तो जह यहां पर independent price है और policy output policy दोनों ही independent price भी और output policy को लेकर किसी अधर firm को लेकर dependent नहीं है तो simple collusive competition avoid फिर्प्स agreement regarding price and output quota और नोन कोलिजिव कंपेटिशिए प्रेफर उनक्रीज मार्केट शेर एंडिपेंडेंट रिगार्डिंग प्राइज आउपूट पोलिशी सिंपल सा मेनिंग ताहिंगा उसके बाद है अधर टाइप्स फोलिगोपॉली उसके बाद है ओपन ओलिगोपॉली ओपन मींस ओपन ओपन मींस कि यहां पर जो फॉर्म है उनकी एंट्री और एक्जी पर कोई बारियर नहीं है हलाकि हमारी मार्केट में फ्यू फॉर्म्स होती हैं फॉर्म्स बहुत कम होती है जो फॉल मार्केट को गवर करती है मिस वो फॉर्म ही प्रडक्शन करती है और वही फॉल मार्केट में कम्प्लीट मार्केट में सेल होता है तो ओपर ओलिगोपॉली कि यहां पर फॉर्म के दो पर कोई बारियर नहीं है कोई नहीं है कि वह फिर्म में ट्रन नहीं कर सकती मार्केट में जब कोई भी नू फिर्म केसाै बहरा ना अपन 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 फमय सब्सक्राइब कर तो हुआ नहीं सकति और कोई ऑड फोली मार्केट से जा नहीं सकती है तेखे हैं हमारी जो अल्वीगो पॉली मार्केट है वो क्लोज हो चुकी है कोई न्यूफर्म मार्केट में नहीं आ सकते विकोज ओव टेक्नोलोजी इतनी एडवांस है कि कोई भी नई फर्म उसको डॉप नहीं कर सकती या उसको कुछ टेकनिकल विसकी वज़े से भी नहीं के लिए खालर होना है तो उस फर्म के पास यूज इणश्य हो उसके पास प्रॉटेंट हो सब्सक्राइब हो सकता है जिए मज़े से वह बमार्केट मेंटेब्स हो सकते थाँ यशि og यॉ ली ननिए हो सकते एं पार्शल अलीगो पॉली इम यहां प्राइस लीडर होता है जो प्राइस लीडर है वही लीड करता है प्राइस को मिस जो प्राइस लीडर है को एक प्राइस सेट करेगा और वही प्राइस फोलो करेंगे अधर फॉर्म्स तो पार्शल देट में कि जहां प्राइस लीडर है जो आपको प्राइस सेट करके देता ह ऑंता है और यहोई भाके फ़ाम सो डप करती हैं अन्ज एमपार्शेल और फ़ Championships में स्टैकि प्राइस डिटट है कि प्रश्ण किया है कि प्रेस डिड़ में और तो कि तो चाहिं पर्श्ण explodes कर तो कि मिन्स कि करोणा प्रेसल करें लुसक्त कण्ट करत variety points पर वही प्राइस को फॉलो करना पड़ेगा तो यह थे टाइप सो फॉली को पॉली बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है कि डियो पॉली क्या है बाइट्र मोनो पॉली क्या है जस्ट आपको मीनिंग भी क्लियर होगा तब भी आप इनके एक्जाम्पल्स को फाइंड आउट सकत है ऊप्पन ओल्ली क्या है कोलेजिवड नाम तर्वक्तुल्सत ओल्ट एप्शोड को है इसके बाद ऐफ हुआhing तो अध्यक्ट को पॉली कि हुआ है उसके इफेक्ट को फॉल्ट टॉमट्ड इस्मॉल आपको और बिस्क्याम रिस ऐसकोन अचसे होसे को फेंस्छलां सी Edda कि अपनी आटपूट आप पूलिसी और अपने प्राइज पॉलस को भूडप कर दी हैं कि ृदर फर्म का इंण कितना ऑटपूट कर रही है अदर फर्म किस अप्रैस पूर्स आपने तो चोHa Sam को ऑफने अपने को को सेल कर रही है तो पूंकि अगर नगहरे अगले ऐ फार्म यह वह आवटपुट ना कर रही हो ज्यादा प्राइस पर वह सेल कर रही है तो विल्कुल सेम कोर्ण करेगा एफ हम तो इससे क्या होगा उनका ऑटपुट है वो कम होगा मिनेस फॉरम का उटपुट क्या होगा कम होगा oligopoly market की वज़ा से oligopoly market है sellers कम है तो और वह first of all की sellers कम है and second कि वह sellers भी आपस में क्या कर रहे competition कर रहे हैं कि other firms किस price पे sell कर रही है other firms कि output पे sell कर रही है तो यही reason है कि यहां पर output पर एक टाइप से restriction लग जाता है यह output हमारा कम amount में होना शुरू हो जाता है क्योंकि हम दूसरी फर्म की दूसरी फर्म को देखके और पॉलिसी अड़ोप्त करते हैं second in high price high prices क्यों है oligopoly market में because of first of all जो फर्म है oligopoly form वो high price set करती है सबसे पहले तो sellers कम हैं तो वो starting सही high price fix करते हैं एक तो high prices जैसे है plus इसमें जो है selling cost बहुत ज्यादा होती है excessive selling cost selling cost ज्यादा क्यों होती है जैसे कि excessive selling cost selling cost excessive क्यों है क्योंकि जो firm है a firm b car produce कर रही है and b firm b car produce कर रही है consumer को कैसे पता चलेगा कि कौन सी car best है किसका price कितना है किसमें क्या services extra है क्या facilities available प्रवाइड कर रही है बहुत फर्म तो इन दोनों फर्म को इन सभी information पहुचानी है consumer तक कि हमारी car best है हम कितनी facility provide कर रही है किस price पर हम sale कर रहे हैं तो सारी information consumer तक पहुचाने के लिए हम क्या use करेंगे advertisement तो जो advertisement पर जो कोस्ट होगी जो कोस्ट हम या expenses हम देंगे advertisement के उपर तो उन expenses को हम कहते हैं selling cost selling cost means कि उस product को sale करने के अपर हमारी कितनी cost आ रही है जैसे कि हम add expenses कर रहे हैं यह हमने अपने प्रड़क्ट को एक बार रिक्रोगनाइज करवाने के लिए coupon distribute किये sample samples distribute किये ताकि हमारे प्रड़क्ट की क्या हो sales start हो for example in coca-cola जब coca-cola first of all market में आई थी तो उस time उसने free samples provide किये थे ताकि consumers को उनका टेस्ट पता चले और फिर वो पता होगा तो वह भाई भी नहीं करेंगा तो अल्यको पोली मार्केट में selling cost बहुत ज्यादा होती है excessive होती है क्योंकि यहां पर फॉर्म को add expenses करने पड़ते हैं that mean advertisement expenses करने करने पड़ते हैं kupons distribute करने पड़ते हैं सब samples distribute करने पड़ते हैं ताकि उनकी product की market में recognition हो एक identity हो कि that this type of product is also available in market तो इस वजह से यहां पर selling cost बहुत ज्यादा होते हैं और अगर selling cost ज्यादा होंगे तो price कोई भी firm कैसे set करती है वह set करेगी cost cover हो उसका plus profit cover हो means profit भी profit भी लेके चलती है अपने price के अंदर और selling cost भी उसकी ज्यादा होती है इन सब को मिला कि क्या होती है उस overall product की prices prices बहुत ज्यादा हो जाते हैं जैसे कि अभी car है इनके prices बहुत ज्यादा होते हैं क्योंकि इनके cost भी cost भी cost भी होती है plus जो company अपना price profit भी set करती है इन मेंसे कि इतनी cost पर इतना profit मुझे चाहिए और उसके बाद cost यह तो होगी हमारी car की cost plus उसको sale करने के लिए selling cost है वो अलग तो इन टीनों को मिला के जो है from price set करती है selling cost भी ज्यादा होता है यहां पर profit margin भी ज्यादा होता है उसी वज़सें के prices क्या हो जाते हैं हाई लावर efficiency lower efficiency means कि जो oligopoly market में जो efficiency है वो क्या होती है lower lower क्यों होती है क्योंकि A firm B firm को देखके produce कर रही है A firm B firm को देखके produce कर रही है A firm B firm के output policy अपना रही है maybe A firm ज्यादा efficient हो B firm ने produce की 50 car for example A firm ने produce कर रही है इसमें 50 car B firm ने अपना production कम कर दिया 30 car कर दिया और जो A firm है जो efficient है कि वो 60 car भी produce कर सकती है but A firm ने B firm को देखते हुए अपना production कितना कर दिया 30 minutes कर दिया तो जो A firm efficient थी जो अपना production और ज्यादा कर सकती थी और मैं भी इतना तो रख सकती थी उसने just B firm को देख के अपना और पूट अपने प्रॉक्षिन क्या कर दिया कां अपर तो यहां पर फिर्म है उन के इ pins Sur Korea tutteolly के ईक्रßर्थ जाती है क्योंकि दूश्य कराश स्वाटरा का यहिशन से उन हमारी उस परक्ट को बनाने में कोस्ट जितनी भी है जो वृ इस से ज़्यादा क्या होता है हमारा प्रैस और अबरेज रिघनु मिला हम इतना ज़्यादा प्राइस हid रखते हैं कि वह कोस्ट भी सेनने कंई हो जाए प्रॉफट कोस्ट मुष्ट इक एन्ठा़एं जो प्राइस है वहे फिर्फट को एक सीड करता है क्योंकि इसमें हाई प्रैस है तो एफोरिछ पिरटा है तो सबैब of worse car जैसे कि इंकबनाने के लिए कोस भी जादा होती है उपर से profit profit margin जादा है और selling cost भी जादा होती है तब prices high होते हैं और जो price है वह हमारा average coast से जादा होता है तो यह थे हमारे effect of oligo polly तयर टाइब सब्सक्राइबल eault relationships of oligo polly आपके concept clear होगा कि oligo polly market क्या है प्रिट्ट, प्रिस्ष कितने हैं। अगर आपको इस टोपिक में कुछ पीड़ाउट हैं केंके अगर आपको वीडियो झालगते हैं तो आप क्मेंट कीजें ताके में मुटिवेशन मिले। क्या आपको अच्छी लग रहे हैं वीडियो content अच्छा लग रहा है समझ में आरहा है understandable है content कॉर आपको कमी लग रही है तो आप comment में बताइए ताकि वो coming next वीडियो में इंप्रूफ हो सके अगर आप comment ही नहीं करेंगे positive और negative तो ना तो हमें कोई response नहीं मिलेगा कि video understandable है या नहीं है या कहां कमी है तो comment किया करें और साथ साथ अगर आप channel पर new है तो channel को subscribe किजे ताकि आपको next आने वाले वीडियो की notification मिल जाए और इस वीडियो को अच्छे लगी है तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए and comment कीजिए, share कीजिए अपने friends के साथ जो इस topic को prepare कर रही है ताकि उनको help मिले और subscribe पीचे चैनल को ताकि आपको notification मिले next आने वाली वीडियो कहां